अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं लाई हूँ muharram special khichdi की recipe मेरे स्टाइल में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Recipe स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। तो चलिए देखते हैं muharram special khichda बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। एक कप मैंने यहाँ पर गेहूँ लिया है। ये कुटा हुआ गेहूँ होता है, छिलका उतरा हुआ होता है। इसे हम एक बाउल में डाल देंगे। अब हम एक कप ही जौ ले लेंगे। देखिए ये भी सेम गेहूं के ऐसा दिखता है, लेकिन ये सफ़ेद कलर का होता है। ये जौ है, ये बहुत हेल्दी होता है। ये भी हम एक कप लेंगे। गेहूं और जौ की क्वांटिटी हमने सेम ली है, दोनों भी हमने एक एक कप लिया है। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसे हम दो से तीन पानी से धो लेंगे। देखिए मैंने इसे अच्छे से धो लिया है। अब मैं इसे ओवरनाइट के लिए भिगो के रख दूंगी। देखिए मैंने इसे ओवरनाइट भिगो दिया था और ये बहुत अच्छी तरीके से भीग चुका है। देखिए कितने आराम से ये उंगली में दब जा रहा है। अब मैं इसे एक प्रेशर कुकर में डाल दूंगी। हमें इससे गला लेना है। अब इसमें हम आधा कप चौली डालेंगे। चौली ली है मैंने, इसे भिगोया नहीं है, इसे भी हम धो लेंगे। इसे भिगोने की ज़रूरत नहीं है, ये गेहूं के साथ गल जाएगा आराम से। इसे भी हम गेहूं में ऐड कर देंगे, गेहूं और जौ में। अब इसमें हम पानी डाल देंगे। मैंने इसमें कम से कम छः से सात कप पानी डाला है। आप अपने हिसाब से देख लीजिए। देखिए इतना मैंने पानी इसमें ऐड किया है। अब इसमें मैं हाफ टेबल स्पून नमक ऐड करूंगी और इसे इसकी लीड से कवर कर दूंगी। अब हम इस पर प्रेशर ले लेंगे, छः से सात सीटी लगा लेंगे इसकी। यहाँ पर मैंने कुछ दाल ली है, ये वन फोर्थ कप का मेजर है, इससे मैंने दालें ली है। मसूर की दाल लिया है मैंने वन फोर्थ कप, मूंग की दाल ली है वन फोर्थ कप, चने की दाल ली है वन फोर्थ कप, ये उड़द की दाल मैंने वन थर्ड कप ली है और तुअर की दाल वन फोर्थ कप है और चावल भी मैंने वन थर्ड कप लिया है। क्वांटिटी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, प्लीज़ उधर पे आप चेक कर लीजिएगा। अब इसे भी हमें अच्छी तरीके से धो लेना है। इसे मैं दो से तीन पानी से धो लूँगी। अब हमें इसे भी गला लेना है। इसे भी मैं प्रेशर कुकर में ऐड कर दूँगी। इसमें भी आप अपने हिसाब से पानी डाल दीजिए और इसे भी हम लीड से कवर कर देंगे।
अब इसे मैं दो से तीन सीटी आने तक पकने के लिए चढ़ा दूँगी। और यहाँ देखिए ये मेरे साथ क्या हादसा हो गया, बस अल्लाह ने बहुत बचा लिया। ये उसका रबड़ शायद पता नहीं क्या मैंने चेंज कराया था, लेकिन शायद उसने सही से दिया नहीं, पूरी मेरी किचन ख़राब हो गया। लेकिन हम लोगों को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है, आप लोगों की दुआ है। तो चलिए रेसिपी रेसिपी की तरफ चलते हैं। यहाँ पर मैंने डेढ़ किलो के जितना गोश्त लिया है। देखिए इसे अच्छी तरीके से धो लिया है। इसमें मैंने दो से ढाई टेबल स्पून भर के मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। दो बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं मैंने। हमें मसाले दालों के हिसाब से भी लेना है। यहाँ पर दो बड़े साइज़ के मैंने प्याज लिए हैं, इसे भी इसमें ऐड कर देंगे। दो टेबल स्पून मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड करूँगी। हाफ टेबल स्पून भर के हम हल्दी ऐड करेंगे। और इधर पे मैं दो टेबल स्पून भर के धनिया पाउडर ऐड करूँगी। ये मेरा चम्मच हाफ टेबल स्पून है, इसीलिए मैंने इसे ज़्यादा डाला है। दो टेबल स्पून भर के हमें डालना है। एक टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से ऐड करिए। इसमें मैं एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करूँगी। अब इसे हम गैस पे चढ़ा देंगे। इसमें हम पाँच से छः टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल इसमें थोड़ा ज़्यादा ही जाता है क्योंकि दाल भी है तो ऑयल प, ऑयल पता नहीं चलेगा बाद में। इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। इसमें मैं पानी ऐड करूँगी। हाफ कप पानी डाला है मैंने। मैंने जिसमें मसाला पीसा था उसी में पानी डाल के इसमें ऐड किया है। प्रेशर कुकर को मैंने चेंज किया है, वो छोटा पड़ रहा था, मैंने इसीलिए बड़े कुकर में इसे डाल दिया। अब उसको मैं प्रेशर लगा लूँगी, कम से कम सात से आठ सीटी लगा लेंगे। और यहाँ पर मैंने जौ को निकाल लिया है। देखिए ये अच्छी तरीके से गल चुका है, एकदम सॉफ्ट हो चुका है। और यहाँ पर हमारी दाल भी अच्छे से गल चुकी है, इसको भी मैंने निकाल लिया है। अब हम दाल और जौ को, जौ और जो गेहूँ है उसमें हम मिक्स कर लेंगे। सारी दालों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अभी इसे हमें घोटना है। आप चाहे तो आप दाल घोटनी से भी घोट सकते हो, जिससे आप दाल घोटते हो, लेकिन मैं इसे हैंड ग्राइंडर से घोट लूँ, पीस लूँगी। आप चाहे तो इसे ठंडा करके मिक्सी में भी पीस सकते हो, लेकिन मेरे पास है हैंड ग्राइंडर है, मैं उससे ही इसे पीस लूँगी।
इसे अच्छे से हम पीस लेंगे, लेकिन एकदम भी इसका बारीक एकदम पेस्ट नहीं करना है हमें कि एकदम ही ये मस्का हो जाए, उतना नहीं करना है। देखिए मैं आपको बताती हूँ कि मैंने इसे कितना इसे पीसा है। आप दाल घोटनी से भी आराम से कर सकते हो, बस ये है कि उसमें आपको काफ़ी टाइम लग जाएगा और हम इस तरीके से करेंगे तो हम बहुत आसानी से ये हो जाता है काम। देखिए मैंने इसे हैंड ग्राइंडर से पीस लिया और ये कितने अच्छी तरीके से पीसे गया है। ना ही तो मैंने उसे एकदम बारीक भी नहीं किया है, पेस्ट एकदम पतला नहीं किया है उसका। अब उसे मैं गरम करने रख दूँगी एक जग एक गैस पे। यहाँ पर हम हमारा गोश्त चेक कर लेते हैं। मैंने इसका प्रेशर बंद कर दिया था। देखिए हम चेक करते हैं हमारा गोश्त गला है क्या। खिचड़े के लिए हमें गोश्त को बहुत गलाना पड़ता है। जितना अच्छा गोश्त गलेगा खिचड़ा उतना ही मज़े का बनता है। देखिए हमारा गोश्त अच्छी तरीके से गल चुका है। अब हम इसे अच्छे से भून लेंगे। हाई फ्लेम पे इसे भून लीजिए। जो भी मसाला है सारा भुने जाएगा जब तक कि तेल नहीं छोड़ देता। हमें इसे भूनना है क्योंकि हमने सब कच्चा कच्चा मसाला डाला है, इसे भुना नहीं था। अब इसे भूनना है। ये बहुत आसान तरीका है khichda बनाने का। अब इसमें मैं हरा धनिया ऐड करूँगी और मैं आधा कप ऑयल और ऐड करूँगी। ये वही ऑयल है जिसमें मैंने प्याज को फ्राई किया था। आप घबराइए मत, ये ऑयल दिखेगा नहीं। जब इसमें दाल पड़ेगी तो सारा ऑयल गायब हो जाएगा, इसलिए आप मसाले और ऑयल अच्छे से डालिए इसमें। अब इसे हमें अच्छे से भून लेना है। फ्लेम को हाई रख के ही इसे भूनते जाइए। जितना आप मसाला डालेंगे उतना ही खिचड़े में टेस्ट आएगा। अब ये मैंने एक कप शेपू की भाजी लिया है, सोए की भाजी है ये। ये आप ज़रूर ऐड कीजिएगा खिचड़े में। ये सीक्रेट सीक्रेट इंग्रेडिएंट है खिचड़े का। इससे खिचड़े का टेस्ट दोबाला हो जाता है। देखिए इसे हमने गोश्त में डाल दिया है और इसे मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। आप इसे ज़रूर डालिएगा। बस हमारा गोश्त अच्छे से भुन चुका है। अब इसे हम हमारी दाल में ऐड कर देंगे। ध्यान से इसे अच्छे से डाल दीजिए।
अब इसे हम मिक्स कर लेंगे। फ्लेम का इस वक्त आप बहुत ध्यान दीजिएगा क्योंकि दाल को लगने को टाइम नहीं लगता है। अब जब तक कि इसमें उबाल नहीं आता हमें लगातार इसे चलाना है ताकि हमारा खिचड़ा नीचे ज़रा भी लगे नहीं। अगर ये ज़रा सा भी लग जाएगा तो पूरा खिचड़ा हमारा ख़राब हो जाएगा, क्योंकि पूरे खिचड़े में जली हुई स्मेल आना स्टार्ट हो जाएगी, जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। इसीलिए इस बात का बहुत ध्यान रखिए। आप इसे लगातार चलाते जाइए। देखिए मैंने कुकर में थोड़ा सा पानी ऐड किया था ताकि उसका मसाला पूरा इसमें मैं ले सकूँ। मैंने गर्म पानी डाला है, आप भी गर्म पानी ही ऐड कीजिएगा। इस वक्त ठंडा पानी बिल्कुल भी मत डालिएगा। आपको जितना भी डालना है पानी वो आप गर्म करके ही डालिए। अब इसे हम लगातार चलाते हुए पकने देंगे जब तक कि इसमें एक उबाल नहीं आ जाता। हमें हाथ रोके बिना इसे चलाना है, नहीं तो दाल फट से नीचे लग जाएगी। अब इसमें हम नमक डाल देंगे। नमक को आप टेस्ट कर लीजिए, आप अपने हिसाब से नमक को डाल दीजिए। नमक डाल के मैं इसे एक बार फिर से अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। इसे हमें अभी अच्छे से पकाना है, बॉईल आने देना है हमें। इसमें मैं थोड़ा सा एक कप जितना गर्म पानी और डालूँगी क्योंकि अभी ये पकेगा और जब पकेगा ये उबलेगा तब ये और गाढ़ा होते जाएगा। जैसा जैसा ये ठंडा हो जाएगा उतना ही खिचड़ा गाढ़ा हो जाता है। इस बात का भी आप ध्यान रखिए। अभी ये आपको पतला लग रहा है, लेकिन जैसे ही ये पक जाएगा और ठंडा होने लगेगा ये खुद ब खुद गाढ़ा हो जाएगा। देखिए हमें हाथ को रोके बिना इसे लगातार चलाना है। बस इसी में आपकी मेहनत है। अगर आपने एक रात पहले ही दाल उबाल के रख दी तो आपका काम और आसान हो जाएगा। मैंने इसमें हाफ टेबल स्पून गरम मसाला डाल दिया है। इसमें बॉयल आना स्टार्ट हुआ तब हमें गरम मसाला और हरा धनिया ऐड करना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अगर आपने एक दिन पहले ही दालों को उबाल के रख दिया है तो आपका काम एकदम आसान हो जाएगा। आप दूसरे दिन फटाफट से यखनी बना के दालों में मिक्स कर लीजिए और आपका खिचड़ा तैयार हो जाएगा। देखिए इसमें अच्छी तरीके से उबाल आना शुरू हो गया है। अभी इसे हमें अच्छे से उबाल आने तक पकने देना है। पाँच से छः मिनट तक मैं इसे और पकने दूंगी और मैं लगातार इसे चलाते जा रही हूँ और बिल्कुल भी मेरा खिचड़ा नीचे तले पे लगा नहीं है।
देखिए कितना मज़ेदार सा हमारा खिचड़ा रेडी हो चुका है। खिचड़ा बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है, बहुत आसान है। बस दालों के हिसाब से आप मसाला ऐड कीजिए। आप यखनी बना रहे हो तो आप गोश्त गोश्त के हिसाब से मसाला मत रखिए, आप ये ध्यान में रखिए कि ये मसाला आपका दालों में जाने वाला है और दाल की क्वांटिटी ज़्यादा है, इसलिए आपको मसाले और ऑयल ज़्यादा डालने पड़ेंगे। देखिए ये अच्छी तरीके से उबल गया है। अब मैंने गैस का फ्लेम कर दिया है बंद। आप चलिए आ जाती है बारी इसे सर्व करने की। देखिए ये अभी आपको लग रहा है पतला है, लेकिन ये आहिस्ता आहिस्ता अपने आप ठीक हो जाएगा। देखिए कितना मज़ेदार सा हमारा खिचड़ा बनके रेडी हो चुका है। चलिए अभी हम इसे सर्व करते हैं। देखिए कितना लजीज खिचड़ा रेडी हो चुका है। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट में बताइए कि आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब इसे हम तली हुई प्याज के साथ सर्व करेंगे। तली हुई प्याज डालिए, इसमें पुदीना और नींबू रखिए और लीजिए हमारा मज़ेदार सा खिचड़ा रेडी हो चुका है। बहुत आसानी से बनाना, बस खिचड़े का नाम सुन के लगता है कि बहुत मुश्किल होगी, लेकिन कोई बात नहीं, बहुत आसानी से बन जाता है। और इसके साथ मैंने ये शरबत भी बनाया है। अगर इस शरबत की रेसिपी आपको चाहिए तो मुझे कमेंट में बताइएगा, मैं आप लोगों को ज़रूर दूंगी। ये ब्लूबेरी क्रश का शरबत है। फैमि अपने फैमिली फ्रेंड्स में मेरे वीडियो को शेयर कीजिए, मुझे दुआओं में याद रखिए। इंशाल्लाह फिर आपको बहुत जल्द एक अच्छी सी रेसिपी लेके हाज़िर होगी। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।